हिमाचल प्रदेश में मानसून आ चुका है। हिमाचल के सभी इलाकों में खूब बारिश हो रही है। बारिश के साथ बाढ़ जैसे हालात हो जाते हैं। इलाके में लोगों के डूबने फंसने की कई घटनाएं सामने आती हैं। ऐसे में क्षेत्र में डूबने फंसने की घटनाओं को रोकने के लिए जिले में नदियों के किनारों पर अब पुलिस गार्ड बनकर तैनात होगा। शिमला पुलिस के अधिकारियों ने बताया कि यह कदम क्षेत्र में चल रहे मानसून के मौसम और भारी बारिश के कारण डूबने जैसे मामलों में वृद्धि न हो, इसके लिए यह कदम उठाना गया है। सोलन जिला बद्दी के एसएसपी मोहित चावला और सोलन के पुलिस अधीक्षक गौरव सिंह ने कहा कि नदियों के पास रिवर गार्ड के साथ साथ साइनेज भी लगाए जाएंगे, जिसमें नदी के किनारे न जाने का उल्लेख होगा। लोगों में जागरूकता फैलाने के लिए स्थानीय लोगों के साथ बैठकें करें। बरसात के मौसम में ऐसे संवेदनशील स्थानों पर होमगार्ड्स और पुलिस कांस्टेबल तैनात करें। उन्होंने आगे बताया कि नदी रक्षक मोटरसाइकिल और मोबाइल पार्टियों के साथ ऐसे संवेदनशील क्षेत्रों में नजर रखी जा सके। इसी कहर के बीच हिमाचल के दो तेज तरार अधिकारी एसएसपी मोहित चावला और एसपी गौरव ठाकुर तो बद्दी के डीएसपी प्रियंक गुप्ता ने आपदा में खुद कमान संभाली। दोनों जिलों के एसपी ने एक ट्रैफिक रोड मैप बनाया और अधिकारियों के जरिए उस पर अमल करवाया। दोनों जिलों के डीएसपी, एसएचओ, ट्रैफिक इंचार्ज और छोटे से छोटे बड़े से बड़े पुलिसकर्मियों ने बारिश में भीगते हुए भी ड्यूटी की। ट्रैफिक पुलिसकर्मी की ड्यूटी काफी मुश्किलों भरी होती है, फिर भी बिजी सड़कों और वीआईपी मूवमेंट के साथ बारिश की हर परिस्थिति को उन्होंने संभाला। एसएसपी के दिशा निर्देश अनुसार ट्रैफिक पुलिस और अलग अलग थाने के एसएचओ ने यातायात को सुचारू रूप से चलाया। कुछ लोगों से जब बात हुई तो लोगों ने कहा कि यदि पुलिस और चोर पुलिस ने हर संभव सहायता की सोशल मीडिया के तरीके से मीडिया के जरिए हर समय का प्रारूप लोगों तक पहुंचाया ताकि आमजन को हर सहयोग दिया जाए। इस आपातकाल के समय में सोलन और बद्दी पुलिस के जवानों ने बिना परवाह किए हुए लोगों की मदद की। जोरदार बारिश हो रही थी, लेकिन पुलिस अपनी जिम्मेदारी निभाने के लिए हर समय तैनात रही और मुस्तैदी से लोगों की सहायता की और यातायात को भी नियंत्रित रखा। देखने वाली बात तो यह थी कि किसी पुलिसकर्मी ने जूते उतारकर सहायता की तो किसी ने वर्दी की पेंट ऊपर कर रखी थी तो किसी ने रेनकोट पहना हुआ था तो कोई छतरी लेकर गाड़ियों को ट्रैफिक जाम में निकालने में जुटे थे ताकि लोग अपने समय अनुसार हर काम पर पहुंचे। तो कुछ लोगों की गाड़ियां भारी बारिश में फंस गई थी तो उनको धक्के मारते हुए पुलिस दिखी। दोनों जिलों के एसएसपी और एसपी पंचायत प्रधानों के संपर्क में भी रहे ताकि किसी तरह की कोई अनहोनी घटना न घटे।